लगभग नौ घंटे चली है बैठक। उद्धव और शरद पवार के गुट के बीच एमवीए में सीट बंटवारे को लेकर गणित जो नहीं बन पा रहा। विपक्षी गठबंधन महाविकास अघाड़ी में कम से कम 20 से 25 सीटों पर फैसला नहीं हो पा रहा है। सत्तारूढ़ गठबंधन महायुति और विपक्षी गठबंधन महाविकास अघाड़ी में सीट बंटवारे को लेकर बातचीत अभी नहीं बन पा रही। नौ घंटे बाद के बावजूद निष्कर्ष नहीं निकल पाया है। कांग्रेस, शिवसेना और एनसीपी के एमवीए गठबंधन में कुछ सीटों को लेकर तनाव बढ़ रहा है। मंगलवार में अगर बात करें, मंगलवार से नामांकन दाखिल होना शुरू हो जाएगा। इससे पहले वक्त कम रह गया है। समस्या का निवारण करने के लिए सीट शेयरिंग का समस्या है। महाविकास गठबंधन के बड़े नेताओं ने इसे लेकर देर रात तक मंथन की है बीते शनिवार को। और उद्धव और एनसीपी मुखिया शरद पवार जो थे, दोनों के बीच और यहाँ तक कि कांग्रेस के maharashtra प्रभारी रमेश चेन्निथला के बीच हुई है बातें। और इसके बाद क्या निष्कर्ष निकल कर आया है, सवाल ये खड़ा होता है। तो आपको बता दें कि यहाँ पर चर्चा ये है, पूर्व सीएम उद्धव ठाकरे ने बातचीत से पहले कहा था, सहयोगी दलों के बीच सीटों को लेकर सौदेबाजी उस स्थिति तक नहीं पहुंचनी चाहिए कि गठबंधन ही टूट जाए। यानी कि उद्धव ने पहले ही चेतावनी दे दी थी कि सभी को समझने की जरूरत होगी। इसमें सिर्फ कांग्रेस को ही उनकी चेतावनी नहीं थी, अपनी भी पार्टी के गुट को उन्होंने चेतावनी दी थी। इसके अलावा यूबीटी के प्रवक्ता संजय ने भी कॉन्ट्रैक्ट कांग्रेस पर कटाक्ष किया था। क्षेत्रीय दलों को सीट बंटवारे में उनकी जगह दी जानी चाहिए, ये डिमांड की थी। तो वहीं आपको बता दें, गठबंधन टूटने को लेकर चिंता इसलिए भी जाहिर उद्धव ठाकरे ने किया क्योंकि कांग्रेस से नहीं, समाजवादी पार्टी की ओर से भी डिमांडें लगातार बढ़ती रही है। तो 12 सीटों में से 5 के लिए उम्मीदवारों की घोषणा की थी akhileshyadav ने। एमवीए से उसे राज्य की दो सौ अट्ठाईस अट्ठासी सीटों में से 12 सीटें देने की मांग की थी। इससे भी उद्धव ठाकरे चिंतित थे और उन्हें खुली चेतावनी देकर सभी सहयोगी दलों को कहीं ना कहीं साथ रहने के लिए सही देखा जाए तो आने वाले परिणाम की तरफ उन्होंने इशारा किया था कि गठबंधन टूट भी सकते हैं। गठबंधन टूटने की चेतावनी उद्धव ठाकरे ने दी थी।